Hi guys, how are you? I hope you all are very fantastic in your life. Classes start करने से पहले एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन जरूर दबाओ। इससे आपको हमारे videos जो होंगे समय पे मिलते रहेंगे। और इस videos को अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जिनको इसकी रिक्वायरमेंट है, अपने रिलेटिव्स के साथ, छोटे-छोटे बच्चे, बड़े बच्चे, या वैसे कोई भी हाउसवाइफ या जो भी आपके फ्रेंड्स रिलेटिव्स हैं जिनको आपको लगता है कि इसकी ज़रूरत है, आप ज़रूर शेयर कीजिए। हमारी कोशिश को आप ही आगे बढ़ा सकते हैं। हमने लास्ट क्लास तक जो दिस दोस और दिस दैट का यूज़ सीखा था, अब उसके हम आगे बढ़ते हैं। आज हम सीखेंगे use of is am are. Use of is am are में एक चीज़ समझो आप, is am are auxiliary verb है, एक्सिलरी वर्ब सहायक क्रिया है, but so many times is am are का use as a main verb भी किया जाता है। चलो आज हम इसी को सीखेंगे और इसी पे practice करेंगे। तो let's start. Is am are का यूज हम मेन वर्ब के रूप में करने को सीख रहे हैं। आई, मैं, वी, हम या हम लोग, यू, तुम, आप, आप लोग, ही, वह किसी मेल के लिए, सी, वह किसी फीमेल के लिए, दे, वे लोग। ये सिंगुलर हैं यानी एक को इंडिकेट करते हैं, ये प्लूरल हैं यानी एक से अधिक को इंडिकेट करते हैं। पर्सन हम जानते हैं, first person, second person, third person, इसको हम और डिटेल से जब ग्रामर सेक्शन में आएंगे तब बात करेंगे। फिलहाल हम स्टार्ट करते हैं कि इज एम आर को एज अ मेन वर्ब हम कैसे यूज कर सकते हैं। अब मैंने आपको पहले बता दिया है, आई, आई, मैं, इसके साथ हमेशा एम का यूज होता है। वी के साथ आर, यू के साथ आर, दे के साथ आर, यानी ये प्लूरल हैं इनके साथ, ही के साथ इज, सी के साथ भी इज। अब इनको हम यूज कर रहे हैं इन सेंटेंस में। मैं एक छात्र हूँ, I am a student. तुम एक वकील हो, यू आर अ लॉयर। तुम, वह एक नेता है, ही इज अ लीडर। अब ऐसे कोई भी सेंटेंस है, मेरा भाई एक डॉक्टर है, my brother is a doctor. वह एक प्रसिद्ध डांस, डांसर है, ही इज अ फेमस डांसर। वह निर्दोष है, ही इज इनोसेंट। तुम देशभक्त हो, यू आर पैट्रियट। तुम बदमाश हो, यू आर विकेड। मैं अच्छा हूँ, आई एम गुड। कुछ भी बोलिए आराम से आप इन टाइप के सेंटेंसेस को खूब practice करो। जैसे अब हम लोग अच्छे हैं, वी आर गुड। वे दे अच्छे दुकानदार हैं, दे आर गुड शॉपकीपर। अब इसमें और भी कर सकते हैं, बहुत सी चीज़ें हम प्रोफेशंस को यूज़ कर सकते हैं। मैं शिक्षक हूँ, आई एम अ टीचर। तुम छात्र हो, यू आर ए स्टूडेंट। वह इंजीनियर है, he is a student, he is an engineer. मेरे पापा डॉक्टर है, my father is a doctor. मेरे चाचा एक इंजीनियर है, my uncle is an engineer. मेरा दोस्त एक वकील है, my friend is a lawyer. मेरा दोस्त एक डीएम है, my friend is a DM. मेरा भाई कलेक्टर है, my brother is a collector. आप आराम से इस टाइप के जितने भी प्रोफेशंस हैं उन पर सब में I, we, you, he, she, they लगाओ और लपेटो, खूब बढ़िया से आप बोल सकते हो, चूंकि आपको बोलना आता है, अब आप बोल सकते हो। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं इन्हीं सेंटेंसेस के साथ निगेटिव्स में। निगेटिव अगर स्टार्ट होगा इन्हीं सेंटेंस में तो जरा सा सोचो हम कैसे करेंगे। चलो अब हम लिखेंगे नहीं, हम बोलेंगे। बोलेगा इंडिया, स्टार्ट। अब मैं एक छात्र हूँ ये बोल रहा था अब तक, अब मैं बोलूँगा आई एम अ स्टूडेंट की जगह negative, I am not a student, I am a teacher, I am not a shopkeeper, I am postman, I am not engineer, I am a doctor, आप किसी भी सेंटेंस को नेगेटिव बोलो, देन फिर उसी को आप असर्टिव में बोलो, आप आराम से बोल सकते हो। जैसे मेरे पापा वकील नहीं है, मेरे पापा एक नेता है। My father is not a lawyer, my father is a leader. मेरा चा, मेरे चाचा दुकानदार, चाचा सरकारी ऑफिसर है। My uncle is not a shopkeeper, my uncle is a government officer. आप कुछ भी लगाइए, फटाफट बोलिए। अब इसी को हम अंग्रेजी में जैसे you are not a lawyer, he is not a leader, my brother is not a doctor, she is not a famous dancer, you are not an honest shopkeeper. बहुत अच्छे से आप मेहनत कर रहे हो। You are not a teacher. आराम से आप इसी नेगेटिव्स को बोलो, नेगेटिव्स में खूब आराम से उसकी फिर रिप्लाई करो। I am not a poet, I am a shopkeeper. ईमानदार नहीं हो, यू आर नॉट ऑनेस्ट। आप आराम से इन सेंटेंस को बना सकते हो। तुम फेथफुल नहीं हो, यू आर नॉट फेथफुल. तुम्हारा भाई फेथफुल नहीं है, your brother is not faithful. कुछ भी आप लगाओ सेंटेंसेस को, फटाफट बोलो, फटाफट बोलो, फटाफट बोलो। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. हमने अफर्मेटिव सेंटेंसेस कर लिए, नेगेटिव सेंटेंसेस कर लिए। अब हम स्टार्ट करते हैं इंटेरोगेटिव टाइप के सेंटेंस में। इंटेरोगेटिव हमने कर रखा है क्वेश्चंस वाले के लिए। चलो इस पर बात करते हैं। क्या, क्या तुम चोर हो? Are you a thief? क्या आप बेईमान हो? Are you dishonest? कहेंगे क्या आप नेता नहीं हैं? Are you not a leader? क्या मैं छात्र नहीं हूँ? Am I not a student? क्या मैं नेता नहीं हूँ? Am I not a leader? क्या तुम्हारे पापा ईमानदार नहीं है? Is your father not honest? क्या तुम्हारा दोस्त निर्दोष है? Is your friend innocent? क्या तुम्हारा भाई डकैत नहीं है? Is your brother not a डकैत? क्या ये दुकानदार डकैत नहीं है? Are this shopkeeper not a robber? अब इनमें एक फ़ायदा और है, हम इंटेरोगेटिव तो कर रहे हैं, अब इंटेरोगेटिव के साथ हम निगेटिव और असर्टिव को भी यूज़ करके देखते हैं। जैसे देखो, अब मैं कहूँगा are you a thief? No, I am not a thief, I am innocent. क्या तुम चोर हो? नहीं, मैं चोर नहीं हूँ, मैं निर्दोष हूँ। समझ रहे हो? अब इस टाइप से आप खूब बोलते हो। जैसे आपसे बोलूँगा are you a student? No, I am not a student, I am a dancer. मैं पूछ रहा हूँ are you a teacher? No, I am not a teacher, I am a poet. आप सेंटेंसेस को एक ही पार्ट को दो तीन चार पार्ट में बनाकर बनाओ। दैट मीन्स इंटेरोगेटिव है, वैसे इंटेरोगेटिव को पहले काटो। जैसे नॉर्मली हम करते क्या है, मैं तुमसे पूछता हूँ क्या तुम छात्र हो? नहीं, मैं छात्र नहीं हूँ, मैं डॉक्टर हूँ। ऐसे ही तो जवाब दे रहे हो। अब इसी को आप अंग्रेजी में बोलो are you a student? No, I am not a student, I am a doctor. Flow create कीजिए, फ्लो क्रिएट कीजिएगा, आप आसानी से बोल सकते हैं। अब जैसे मैं बोलूँगा are you a shopkeeper? No, I am not a shopkeeper, I am a pharmacist. क्या तुम एक अच्छे छात्र हो? Are you a good student? No, I am not a good student, I am an average one. आप इस टाइप के सेंटेंसेस को खूब लगातार प्रैक्टिस करो। जितने ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा फ्लुएंसी आएगी। आप खूब जानते हो गार्बेज इन गार्बेज आउट, जितना हम इंटेक करते हैं उतना ही बाहर निकालते हैं। तो ज़रूरी है आपके लिए कि जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करो, सेंटेंसेस को तोड़ो, जितना ज़्यादा उसको फ्लुएंसी लाओ। अब अब हो सकता है बहुत से सेंटेंसेस में आपको कई बार ये होगा कि आप वर्ड्स डिफिकल्ट है, नहीं आया, कोई बात नहीं, आप उसको उसी के रूप में यूज़ करो। अब जैसे मान लो मैंने तुमसे बोला क्या तुम देशभक्त हो, अब तुम्हें देशभक्त की अंग्रेजी नहीं आती, वेरी गुड, कोई बात नहीं है, छोड़ दो। आर यू ए देशभक्त, नॉर्मल बोलो ना यार, कोई दिक्कत नहीं है, सब समझ रहे हैं, you are trying to speak in English. और धीरे धीरे ही तो आएगा, हमने कोई सीख के तो पैदा लिया नहीं। आप किसी से पूछो क्या आप पैदा हुए थे तो आपको ए बी सी डी आती थी? नहीं आती थी, मुझे भी नहीं आती, मैंने भी मम्मी से यही पूछा था। वेरी गुड, तो आप समझ सकते हो कि पैदा होते समय किसी को नहीं आता, जो आया यही आया, जिसने सीखा उसे आ गया, जिसने नहीं सीखा उसे अभी भी नहीं आया। हम सीखेंगे, वेरी गुड। तो अब हमने इंटेरोगेटिव किया, अब हम इसी के साथ इंटेरोगेटिव में भी निगेटिव को यूज़ कर सकते हैं।
इंट्रोगेटिव भी होगा और निगेटिव भी होगा। कैसे करेंगे बेटा? अब जैसे are you not a thief, are you not a student, are you not a doctor, am I not a teacher, are you not a shopkeeper, is he not farmer, is he not a shopkeeper, are you not a pharmacist, are they not housewives. जो हमने इंटेरोगेटिव प्लस निगेटिव किया, अब इसका भी हम रिप्लाई दे सकते हैं। जैसे are you not a shopkeeper, no no I am not a shopkeeper, I am a pharmacist. Are you not a teacher, no no I am not a teacher, I am a student. Are you not a doctor, no I am not a doctor, I am an engineer. Very good. आप इस टाइप से सेंटेंसेस को रिपीट करो, मतलब क्वेश्चंस में नेगेटिव भी लाया और देन फिर हम उसका रिप्लाई भी देंगे। अब अपने फ्रेंड्स के साथ आप मिलते हो, आप उससे पूछ सकते हो are you a poet, no I am not a poet, I am author. आप आराम से जवाब दे सकते हो और जवाब देना तो बहुत ही आसान है, तो हमने बचपन से सीखा है। हमने तो सिंपल सेंटेंसेस को सीखा, अब हम इसके आगे बढ़ेंगे। अब इन्हीं सेंटेंसेस में हम एक साथ दो या तीन चीज़ों को ऐड करेंगे, यानी दो या तीन नाउन्स को लाएंगे या एडजेक्टिव्स को लाएंगे या चीज़ों को यूज़ करेंगे। अब जैसे मेरा दोस्त चालाक और बुद्धिमान है, समझो क्या बोला, अब तक मैं बोलता था मेरा दोस्त चालाक है, बेईमान है, ये। अब मैं कह रहा हूँ एक साथ उसके दो क्वालिटीज़ को जोड़ रहा हूँ। मेरा दोस्त चालाक और बुद्धिमान है, my friend is clever and wise. मेरे पापा अच्छे और सभ्य हैं, my father is good and gentle. ठीक है, अब आप इसी को बना सकते हो, जैसे कहेंगे तुम बेईमान और निर्दयी हो, you are dishonest and cruel. मेरा भाई अच्छा और मेहनती है, my brother is good and laborious. वह निर्दोष और देशभक्त है, he is innocent and patriot. तुम चालाक और धूर्त हो, you are clever and cunning. अब मान लो जैसे कुछ और, अब जैसे कहेंगे रजनी स्वस्थ और सुंदर है, Rajni is healthy and beautiful. आप सेंटेंस को थोड़ा बड़ा कर रहे हो, धीरे धीरे करोगे और अच्छा होगा। अब जैसे कहेंगे क्या रजनी स्वस्थ और सुंदर नहीं है, is Rajni not healthy and beautiful. तुम अच्छे और ईमानदार नहीं हो, are you not good and honest. क्या तुम बहादुर और मेहनती नहीं हो, are you not brave and honest. कहेंगे क्या तुम्हारा भाई सच्चा और ईमानदार नहीं है, is your brother not true and honest. In sentences को आप आराम से कवर करोगे, इन पे जितनी ज़्यादा practice हो करो। अब जरूरी नहीं, यहाँ तो हमने एक आदमी की दो विशेषताएं बताई, हम ऐसे भी तो कह सकते हैं राजू और सोहन दोनों लंबे हैं, Raju and Sohan both are tall. कहेंगे मेरे सारे दोस्त, my all friends are beautiful. अब कहेंगे मेरे सारे दोस्त बेईमान हैं, my all friends are dishonest. Radha और गीता लंबी हैं, Radha and Geeta are tall. अब कहेंगे सीता और गीता भूखी हैं, Sita and Geeta are hungry. इस टाइप के। तो आप सेंटेंसेस को जितना ज़्यादा एक्सपेंड करोगे उतना ज़्यादा मजे करोगे। चलिए, तो वो टॉपिक तो आपने कवर कर लिया। हम इज एम आर का यूज़ जब कर ही रहे हैं तो थोड़ा सा हम इज एम आर के कुछ अलग टाइप के यूजेस को देखते हैं। ये अफर्मेटिव सेंटेंसेस हैं जो इज एम आर से ही बनते हैं। यहाँ जैसे होता है, होती है, रहता है, करता है, इस टाइप का सुनने में देखो ता है ते हैं। बहुत से लोग कहेंगे बेटा ये टेंस है, बट मैं कहता हूँ बेटा ये टेंस नहीं है। चलो सीखते हैं। अब कोयला काला होता है, नॉर्मल हम किसी चीज़ की विशेषता बतला रहे हैं या किसी की क्वालिटीज़ को इंडिकेट कर रहे हैं। कोयला काला होता है, कोल इज ब्लैक, नॉर्मल। और कुछ भी मत करो आप इसमें। सांप डरावना होता है, स्नैक इज फियरफुल। चीनी मीठी होती है, शुगर इज स्वीट। हाथी मजबूत होता है, एलिफेंट इज स्ट्रॉन्ग। गरीब ईमानदार होते हैं, पुअर आर ऑनेस्ट। साधु दयालु हुआ करते हैं, सेंट्स आर काइंड।
आप आराम से इस टाइप के कुछ भी सेंटेंसेस हो आप बनाओ। जैसे कोयल काली होती है, कोको इज़ ब्लैक, मिर्च तीखा होता है, चिली इज़ बीटर। से कोई भी सेंटेंसेस हो बेझिझक इन सेंटेंसेस पे मेहनत करो। अब जैसे मनुष्य मरणशील होता है, मैन इज़ मॉर्टल, पानी ठंडा होता है, वाटर इज़ कोल्ड, सर्दी की रात ठंडी होती है, the night of winter is cold, गर्मी के दिन भयावह होते हैं, the day of summer is very terrible. आप इन सेंटेंसेस को जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो प्रैक्टिस करो। किसी भी टाइप के सेंटेंसेस जो आपको मिल रहे हैं, गलत होगा ना कोई बात नहीं है, दस में से दो तो सही होंगे, धीरे धीरे बढ़ेगा इंडिया, पर अंग्रेजी पढ़ेगा इंडिया। इन्हीं को हम फिर निगेटिव्स में कर सकते हैं। हमने ये तो कर लिया, अब अफर्मेटिव है तो जाहिर सी बात है यहाँ निगेटिव भी तो होगा बेटे। चलो अब इन्हीं का हम निगेटिव्स करेंगे तो कैसे होगा। अब जैसे मैं कह रहा हूँ कुत्ते वफादार होते हैं, डॉग्स आर फेथफुल. अब मैं कह रहा हूँ कुत्ते वफादार नहीं होते हैं, वेरी गुड। आप कैसे बनाओगे, डॉग्स आर नॉट फेथफुल. अब कह रहे हैं कोयला काला नहीं होता है, कोल इज नॉट ब्लैक. सोना पीला नहीं होता है, गोल्ड इज नॉट येलो. अब कहेंगे आप कुछ भी लगाइए, चीनी मीठी होती है, यस होती है ना। चलो अब मैं बोलूँगा चीनी मीठी नहीं होती है, शुगर इज नॉट स्वीट. चीनी खट्टी नहीं होती है, शुगर इज नॉट सॉर. आप आराम से कोई भी सेंटेंस है उसमें नॉट लगाओ, आराम से यूज़ करो। सेंटेंसेस यूज़ करना तो आपको आता ही है, हमें लिखना नहीं है, हमें बोलना है। कुछ भी आप देख रहे हो, आप कहेंगे, या कहेंगे आलू स्वादिष्ट होती है, पोटैटो इज डिलीशियस. जैसे आग ठंडी नहीं होती, फायर इज नॉट कोल्ड. शराब पीना लोगों के स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता, तो drinking is not good for health of people. आप कहोगे सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, smoking is not good for health. आप कहोगे चोरी करना समाज के लिए अच्छा नहीं है, या भ्रष्टाचार समाज के लिए अच्छा नहीं है, corruption is not good for society. ना समाज के लिए अच्छा नहीं है, या भ्रष्टाचार समाज के लिए अच्छा नहीं है, corruption is not good for society. बर्फ गर्म नहीं होता, आइस इज नॉट हॉट. कहेंगे अमीर दयालु नहीं होते, रिच आर नॉट काइंड. तो अब आप ऐसे इंटेरोगेटिव सेंटेंस को भी यूज़ कर सकते हो। कहेंगे क्या कोयला काला होता है, इज कोल ब्लैक. कहेंगे क्या सोना सचमुच पीला होता है, इज गोल्ड रियली येलो. क्या अमीर बेईमान होते हैं, आर रिच डिसऑनेस्ट. क्या पुलिस अच्छे होते हैं, आर पुलिस गुड. अब आप इस टाइप के सेंटेंसेस बनाओ किसी भी तरह का। इसी में आप इंटेरोगेटिव हो गया, अब आप इंटेरोगेटिव के साथ निगेटिव भी बनाओ, इंटेरोगेटिव भी है प्लस निगेटिव भी है। आप कहेंगे क्या आम मीठा नहीं होता, इज मैंगो नॉट स्वीट. कहेंगे क्या चीनी मीठा नहीं होता, इज शुगर नॉट स्वीट. क्या कहेंगे क्या सांप डरावना नहीं होता, इज स्नैक नॉट फियरफुल. क्या दोपहर का सूरज ठंडा नहीं होता, is mid day sun not cold. कहेंगे क्या बच्चे ईमानदार नहीं होते, या कहेंगे क्या बच्चे नेक नहीं होते, तो आर चिल्ड्रन नॉट जेंट. क्या बच्चे नटखट नहीं हुआ करते, आर चिल्ड्रन नॉट नॉटी. क्या भारतीय देशभक्त नहीं होते, आर इंडियंस नॉट पैट्रियोट. क्या दूध स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता, is milk not good for health. कहेंगे क्या शहद बच्चों के लिए अच्छा नहीं होता, is honey not good for kids. तो आई होप बच्चों आप लोगों ने बड़े एंजॉय किए होंगे इस videos को। हमने आज सीखा है सिर्फ इज एम आर का यूज़। इज एम आर को मैंने यूज़ किया आई वी यू दे इनके साथ, ही सी इट के साथ भी, और इसके साथ हमने उसके असर्टिव किए, निगेटिव्स किए, इंटेरोगेटिव किए, इंटेरोगेटिव प्लस निगेटिव किए। अब इज एम आर का हमने अफर्मेटिव सेंटेंस, निगेटिव सेंटेंस और इंटेरोगेटिव और इंटेरोगेटिव प्लस निगेटिव, इस टाइप के सेंटेंसेस में यूज़ किया। मैंने आज आपको कुल बारह टाइप के सेंटेंसेस सिखाए हैं। आप क्या करोगे, इन सेंटेंसेस को फिर से एक बार वीडियो में रिवाइंड करो, पहले जो एक टॉपिक सीखा पॉज करो, उनकी प्रैक्टिसेस करो, फिर नेगेटिव वाला आया आप फिर उसको बढ़ाओ, उसको ध्यान से समझो, देन फिर पॉज करो, दोबारा से आप क्या करो, फिर से प्रैक्टिस करो। इस तरीके से सबसे बड़ा फायदा होगा कि आप हर एक टॉपिक के दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस सेंटेंसेस के प्रैक्टिस कर पाओगे। आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा फ्लुएंसी आपके अंदर आएगी। मैं फिर कहता हूँ बहुत आसान है, परंतु जब करोगे तो मज़ा आएगा। वेरी गुड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल। Thank you very much.